गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
मेरे सभी मित्रों को मेरी तरफ से राधे राधे। दोस्तों, केतु ग्रह का रत्न lahsunia, lahsunia kis hath mein pehna jata hai? Lahsunia को ही हम लोग cats eyes कहते हैं। तो cats eyes stone kis hath mein pahne, इस बारे में हम आपको संपूर्ण जानकारी दे रहे हैं। lahsunia kis hath mein pehna jata hai? तो lahsunia चूंकि केतु ग्रह का रत्न है और केतु ग्रह मूलांक जिनका सात होता है उनका मुख्य ग्रह केतु होता है। या इसको ऐसा कह लें कि जिनकी जन्मतिथि सात तारीख है, सोलह तारीख है या पच्चीस तारीख है, तो इनका मुख्य ग्रह केतु होता है। और केतु ग्रह का रत्न lahsunia, lahsunia हम ये देखें कि किस हाथ में पहने, उसके लिए हमको ये भी देखना होता है कि हमारा कार्य क्या है, क्योंकि हमारे कार्य के ऊपर निर्भर करता है कि वो हम किस हाथ में पहने। और एक साधारण तरीके से देखें कि जो मेल होते हैं, पुरुष होते हैं, उन सभी लोगों को केतु ग्रह के रत्न को सीधे हाथ में धारण करना चाहिए, अपने राइट हैंड में पहना जाए तो उनको निश्चित रूप से वो फल देगा। और बात करें फीमेल की, लेडीज़ की, स्त्री की, तो जो फीमेल हैं उन लोगों को अपने उल्टे हाथ में केतु ग्रह के रत्न को धारण करना चाहिए। अब यहाँ पर कभी-कभी ये होता है कि रत्न तो वही है, लेडीज़ हैं वो भी आप देखेंगे तो सीधे हाथ में धारण किए हैं। हमें यहाँ पर ये देखना जरूरी होता है कि उनका किस ग्रह से संबंधित कार्य है, क्योंकि जिस ग्रह से संबंधित कार्य होगा उस ग्रह के अनुसार हमको ये देखना होता है कि किस हाथ में उसको धारण करना चाहिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। कमेंट्स में राधे राधे जरूर लिखा करिए। एक बात और, अगर आपको अपनी जन्मतिथि नहीं पता है, आपको अपना जन्म समय ज्ञात नहीं है और आप अपनी समस्याओं का समाधान नहीं करा पा रहे, तो आप अपनी कुंडली का विश्लेषण इन नीचे लिखे हुए नंबर पर फ़ोन करके हमसे संपर्क करके अपनी समस्याओं का समाधान करा सकते हैं। हम आपको उपाय बताते हैं, दान बताते हैं, या कौन सा रत्न धारण करना है, वो किस प्रकार धारण करना है, रत्न की पूरी जानकारी देते हैं। और वैसे भी रत्न की जब भी आपको पूरी जानकारी चाहिए तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे अगले वीडियो के लिए आप हमारे संग बने रहिए। तब तक के लिए राधे राधे, जय हिंद।